इसके साथ साथ कुछ मनोरंजन के लिए भी अगर मान लो कोई केबल वगैरह खींचनी है तो उसके लिए क्या सुविधा देनी है आपको। और इसमें एक खास तौर से ध्यान रखना है कि जब आप इलेक्ट्रिक wiring कर रहे हैं उस समय इस प्रकार की जो लाइनें जैसे जा रही हैं तो इनका अलग से एक सेपरेट पाइपलाइन डाल के रखनी है आपको। तो इसके लिए आप जो पाइपलाइन जैसे डाल रहे हैं इलेक्ट्रिक वायर के लिए, तो जो अंडरग्राउंड जैसे आपने डाली है तो अंडरग्राउंड पाइपलाइन जहां बोर्ड आ रहे हैं वहां वो एक इंची का पाइप अतिरिक्त डालना है, ताकि ये जो सिस्टम है, जैसे मान लो टेलीफोन के लिए आपको लाइन खींच के ले जानी है तो टेलीफोन आपको कहाँ लगेगा, जिस जगह आपका बोर्ड लगेगा वहाँ से लेकर के और मेन लाइन तक के लिए इसमें जो टू कोर केबल आएगी, टू कोर टू कोर की जो फ्लेक्सिबल केबल है वो आपको रन करनी है। इसके साथ साथ अगर मान लो कोई व्यक्ति ये कहे कि हमारे इस मकान के अंदर थोड़ा होम थिएटर सिस्टम भी लगाना है, चारों ओर जो स्पीकर लगाने हैं, मान लो हो सकता है आपको पीओपी, जैसे मान लो छत के अंदर फॉल सीलिंग करते हैं, फॉल सीलिंग के अंदर भी कई स्पीकर वगैरह लगाने हैं तो उसकी भी लाइन आपको अलग से खींचनी है, तो उसमें भी आपको फ्लेक्सिबल वायर लेना है, टू कोर की केबल पतली, क्योंकि ये सारी जो लाइनें हैं उसमें पावर कंजम्पशन कम है, केवल आपको सिग्नल ही पहुंचाने हैं। इस प्रकार की जो केबल है टू कोर केबल ये लेनी है। और अगर मान लो स्पीकर और होम थिएटर थोड़ा ज़्यादा पावर का है, अब इसमें ये साइज़ टेलीफोन के लिए तो कोई ज़्यादा कंजम्पशन नहीं है इसलिए पतला तार चल जाएगा। स्पीकर के वाट के हिसाब से आपको वायर के साइज़ का चयन करना है, तो वो वायर भी आपको सेपरेटली डालना है, जो आपकी पावर लाइन जा रही है उससे अलग। और इसके साथ अगर मान लो हो सकता है कम्युनिकेशन सिस्टम के लिए आपको अगर कहीं wiring करनी है तो उसमें internet, तो internet के लिए भी अलग से एक केबल आएगी, आप वो इस प्रकार की जो केबल आएगी, इस केबल के साथ इसमें फोर कोर है तो उसमें अलग से कनेक्टर लगेगा, वो आर जे फोर्टी फाइव जो एक नाम से जो केबल आएगी वो केबल आपको उस पाइप में डालनी है, वो लेकिन सेपरेट पाइप होना चाहिए। इसका कनेक्शन जो है, कॉम्बिनेशन जो है वो आपके इलेक्ट्रिक जो लाइन जा रही है, जैसे मान लो आपको इलेक्ट्रिक लाइन में फेज और न्यूट्रल जा रहे हैं, उसी के लाइन के साथ साथ उस केबल को आपको नहीं गुजारना है। internet और लैन के लिए जिसके अंदर अलग से स्पेशल सॉकेट होगा, आर जे फोर्टी फाइव का सॉकेट होगा, उसको स्पेशल टूल के द्वारा उसमें फिट किया जाता है। ये काम आपको एडिशनल करना पड़ सकता है। तो इसमें कभी ये नहीं हो कि हमने ये केबल देखी नहीं है तो आप थोड़ा केबल भी थोड़ा परिचय हो गया आपका, तो इसके नाम से ही परिचय केवल internet के लिए, जहाँ जहाँ internet, अब यहाँ पर एक सेंटर में अगर मान लो कोई मॉडेम वगैरह लगा रखा है, वहाँ से सारी लाइनें डिस्ट्रीब्यूट हो रही हैं, तो उस जगह आपको थोड़ा सा टॉलरेंस, और दूसरी साइड में भी जहाँ पर टेलीफोन वगैरह लगेगा या कोई कंप्यूटर सिस्टम लग रहा है तो वहाँ पर आपको एक सॉकेट लगा के रखना है, जो सॉकेट के साथ सीधा आपका लैन केबल है वो कनेक्ट हो जाए, और जो आपका सिस्टम जहां लग रहा है कि उसमें internet सप्लाई चाहिए तो सीधा कनेक्शन हो जाए, या कोई टेलीफोन वगैरह लगाना है तो सीधी लाइन इसमें लग सकती है। तो इस प्रकार के अलग अलग सॉकेट, वो जो आर जे फोर्टी फाइव केबल और कनेक्टर और उसके साथ जो जुड़ने वाले जो सॉकेट हैं उसका थोड़ा परिचय आपको होना चाहिए, मटेरियल की जानकारी होनी चाहिए। इसके अलावा अगर मान लो आपको उसमें कमरों के अंदर केबल टीवी लगानी है, केबल टीवी मनोरंजन के लिए टीवी का भी वायर इसमें खींचना है, और अगर internet के लिए है RJ45 है तो वो internet के लिए RJ6 वाली जो है, या फिर वो coaxial cable, coaxial cable इस टाइप की होती है, अंदर की ओर एक कोर निकली होगी और ऊपर की ओर फ्लेक्सिबल तार का एक लेयर होगी, तो एक दो तीन लेयर होती है। टीवी कनेक्शन की जो केबल है वो RJ6 cable, जो coaxial cable के नाम से, coaxial cable के नाम से जानी जाती है। तो इसमें ये टीवी के सिग्नल इसमें पास होते हैं, तो उसमें भी आपको एक सॉकेट लगाना है और कनेक्टर लगा करके ना उसको फिट करके रखना है। जहाँ टीवी का जो प्लेस होगा वहाँ से लेकर के और सीधा जहाँ आपका रिसीवर वगैरह लगा हुआ है, रिसीवर एक जगह लगा हुआ है, वहाँ से अलग अलग लाइनें दे रखी है, तो वहाँ से सीधी लाइनें आपको लेके जानी है, लेकिन वो सेपरेट पाइप से होनी चाहिए। ऐसा ही एक प्रोविज़न रखें ताकि ज़्यादा वायरों का लटकन नज़र नहीं आए। तो ये wiring को थोड़ा साफ़ सुथरा करने के लिए और wiring की दिखावट अच्छी हो, आप में कुशलता नज़र आए, इसके लिए कारखाने या कोई ऐसा हॉस्पिटल वगैरह में अगर कोई wiring अगर करनी है तो उसमें fire alrm के लिए भी आपको एक लाइन डालनी है, तो उसके लिए भी आपको ये fire alrm कंट्रोल यूनिट, वैसे ये 24 वोल्ट की लाइन होती है, डीसी की 24 वोल्ट लो वोल्टेज की लाइन है, पावर कंजम्पशन बहुत कम होता है, लेकिन इसका अलग से एक कंट्रोल होता है और लाइन इसकी अलग अलग जाएगी और जगह जगह स्मोक डिटेक्टर, जैसे ही मान लो कहीं पर भी सेंसर वगैरह लगा के रखना है एक जगह कि धुआं वगैरह आ जाए तो सीधा अलार्म बज जाए। हालांकि उसका कंट्रोल अलग से होगा, उसको आपको पावर सप्लाई देनी है तो वो एक जगह देनी है आपको, मेन जो एंट्रेंस है वहाँ वहाँ पर दे दिया आपने, बाकी जगह जगह इसके सेंसर लगा दिए। तो सेंसर जैसे हीट डिटेक्टर और स्मोक डिटेक्टर, इस तरह के दो सेंसर आते हैं जो आपकी अलग अलग सिचुएशन में लगा दिए जाते हैं, जहां आपका संभावना है कि वहां से आपको सिग्नल मिल जाए। तो ये fire alrm एक पूरा कंट्रोल यूनिट होगा, वो जैसे ही ऐसी स्थिति बनती है कि जहां धुआं लगेगा या गर्मी उत्पन्न होगी तो वो सेंसर जो है वो उसको सिग्नल दे देगा, तो सिग्नल से फिर वो सायरन हूटर बज जाता है, तो हूटर से फिर सब अलर्ट हो जाते हैं कि आग लग गई है। तो ये एक wiring का एक पार्ट हो गया। ये लास्ट जाते जाते थोड़ा सा ये हमारे इस चैनल को आप लगातार देखते रहिए और सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपके पास में लिंक जो है वो सीधा पहुंच जाए। तो ये wiring जो है इस प्रकार की कर दी, इसमें ये सारा जो सिस्टम है संचार सिस्टम, तो इसको कंट्रोल wiring के हिसाब से कंट्रोल के लिए एक एक पाइप अलग से डाल के।